हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और चुस्त रहिए। मौसम जो है बिगड़ता रहता है, संभलता रहता है। ये 2023 का मौसम है, बच कर रहना। चलिए, कोरोना ने पहले तुम्हें घर में रखा, अब ये मौसम आपको बिगाड़ने के लिए आ रहा है। होना भी चाहिए, 2023 है, एग्ज़ाम दे रहे हैं भाई। दो साल से जो एग्ज़ाम नहीं दे रहे थे, जो कि बोर्ड के एग्ज़ाम जो है ऑनलाइन पास कर लिए थे, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा बिगड़ रहा है। चलिए, ये बातें तो हम बहुत ज़्यादा करते रहते हैं, लेकिन अगर आपसे कहें कि रश्मि मैम जो है यार, ये मूवी के पीछे क्यों पड़ गई है, ऐसा क्या हो गया ये रश्मि मैम? भाई सुना है कोई स्टार रीमेक के पीछे पड़ जाता है, लेकिन रश्मि मैम जो है मूवी के पीछे पड़ गई है। अब K G F chapter one movie किसे पसंद नहीं आई? जो थिएटर में देखने नहीं गया उन्होंने घर में टीवी पे देखी, एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार देखी। और इस चैप्टर वन को जितनी बार देखो उतना जो है दिल धक धक करने लगता है। और ऐसे में जो है फिर जब के जी एफ टू आई तो फिर टीवी पे वेट नहीं हुआ, सीधा थिएटर में पहुंच गए। फिर चाहे कोरोना हो कुछ भी हो, हम ज़रूर देखेंगे। तो ऐसे कहते हैं ना कि आपका फर्स्ट सीज़न अगर हिट जाता है तो उम्मीद होती है कि उसके सेकंड सीज़न की सभी फैंस डिमांड करते हैं। और रश्मि मैम का तो साथ निभाना साथिया जो है, फर्स्ट अच्छा गया, सेकंड भी अच्छा गया, ऐसे में उनसे डिमांड करते रहते हैं उसका थर्ड सीज़न कब आएगा। लेकिन अब जो है थर्ड सीज़न का तो अभी कुछ न्यूज़ है नहीं, और रातों रात कोई मीटिंग हो जाए तो बात अलग है। डियर स्टार है यार, इनकी तो मीटिंग अगर हो रही है ना तो समझ जाओ यार कुछ खिचड़ी पक रही है। चलिए, ये बातें भी हम होती रहती हैं, लेकिन अगर आपसे कहें कि रश्मि मैम ये मूवी का जो है उतारने वाली है अपने शो में, इससे पहले एक कांड कर चुकी हैं ये, जो सिर्फ तुमने जो है देखा था ना वो कलर पे, जिसमें विवान दसीना ईशा सिंह आई थी, उन्होंने कहा था हम कबीर सिंह की मूवी को उतारने वाले हैं, और कबीर सिंह की मूवी को इन्होंने शुरू में उतारा, उसके बाद तो कबीर सिंह पता ही नहीं कहाँ चला गया। उफ आपके विवान दसीना। और ऐसी टीआरपी डाउन हुई कि बेचारे का प्रोडक्शन भी बेचना पड़ा, यानी कि संजीव कुमार जी ने उनका प्रोडक्शन खरीदा था। बेचारे नए नए मार्केट में उतरे थे एंटरटेनमेंट की दुनिया में, पता था नहीं कि भाई शो वैसे ही टीआरपी नहीं दे रहा है, उसको ले लिया उन्होंने, उसे जो है रश्मि मैम ने खुशी खुशी बेच दिया। उन्हें भी एक नया मुर्गा मिल गया कि भैया मार्केट में आया है, अच्छे पैसे दे रहा है, बेच देते अपना शो। फिर उसके बाद धीरे धीरे उसमें से सितारों ने टाटा बाय कर दिया, फिर कहा ये शो ओटीटी पे आएगा, स्लॉट चेंज हो गई, मतलब बुरी तरह बर्बाद होके बंद हुआ। अब रश्मि मैम जो है उतारने वाली है के जी एफ चैप्टर वन को। यार के जी एफ चैप्टर वन अगर आपने मूवी देखी है उसमें क्या था, क्या था यार, आप बताइए यार।
मतलब था तो बहुत कुछ, लेकिन टीवी पे दिखाने के लिए उसमें कुछ नहीं है। लेकिन वो कह रही है कि हम उतारने वाले हैं, तो उतारिए भैया, हम भी देखते हैं k g f मूवी को आप कैसे सजा के जो है प्लेट में जो है आप हमें दिखाने वाली हैं। अगर अच्छी लगेगी तो टीआरपी दे देंगे, शगुन में पैसे दे देंगे, नहीं तो भैया जैसे आपका कबीर सिंह मूवी गई है ना, वैसी चली जाएगी। अब उन सितारों को लेने वाली है, वैसे उनके जाने माने सितारे ही काम आते हैं, या कहें कि जाने माने सितारों को ही वो रिपीट करती रहती है अधिकतर शो में। तो ऐसे में आपकी thapki आ रही है, thapki को तो जानती हो यार, जिज्ञासा सिंह, वो आ रही है। उनके साथ वो जो है शक्ति जैसे शो में काम कर चुकी हैं, जो कि रुबीना पहले थी, फिर उसके बाद 20 साल का लीप आया था तो जिज्ञासा ने आगे शो को बढ़ाया था, फैंस ने प्यार बहुत दिया था। तो ऐसे में जो है उसमें जिज्ञासा जी आने वाली हैं, जिज्ञासा सिंह काफ़ी लंबे टाइम बाद टीवी पे कम बैक कर रही है। सुनने में आया था इन्होंने अपनी हेल्थ इशू बताई थी, इसलिए thapki से एग्जिट हो गई थी। बाकी उसके बाद ये किसी प्रोजेक्ट में नज़र भी नहीं आई, लेकिन अब शायद इनकी जो भी प्रॉब्लम थी वो सही हो गई है और अब ये दोबारा टीवी पे कम बैक कर रही हैं, वो भी रश्मि मैम के साथ। तो ऐसे में जो है जिज्ञासा आने वाली है। इनके अपोजिट जो हीरो खड़े हुए नज़र आने वाले हैं वो कोई और नहीं है भैया, वो सिद्धार्थ अरोड़ा है। मे भी जोड़ी जम जाए, लेकिन उनका लुक जो है k g f जैसा ही है। जो उनका हेयर स्टाइल, अगर सोशल मीडिया में देखो उनकी पिक्चर, तो उनका जो लुक है वो बिल्कुल जो है आपके जो k g f के हीरो थे ना उनके जैसा है, यश जैसा। तो हो सकता है कि भाई जो है लुक देकर जो है चला लिया जाए। अब जो है बात करते हैं उनके सपोर्टिंग रोल में वही सितारे होंगे जो उनके बाकी शो में होते हैं। और आपको ये भी बता दें, ससुराल सिमर का वो बंद करेंगी और जो है उधर प्रोमो दे देंगी उससे पहले ही। अब ससुराल वाले कहेंगे भैया k g f मत लॉन्च करो, ससुराल को संभाल लो। अब ससुराल में बच्चा ही क्या है यार, सुपर नेचुरल वो डाल रही है। चलिए फिर आप कहेंगे मैम आप बातें बातें करते हुए कहाँ पहुँच जाती हैं। फिर आपको हम बताएं कि जो है ये जी टीवी पे आएगा और ये मैत्री को रिप्लेस करेगा। कोई कह रहा है नहीं ये मैत्री को नहीं करेगा, ये जो है आपके अपराजिता को रिप्लेस करेगा। अब देखते हैं, अपराजिता को ही कर देना चाहिए क्योंकि इनका दंगल पे मे पलकों की छाव भी तो आ रहा है ना। अब बात आती है आपकी उससे ही बड़ी खबर की कि रश्मि मैम का शो जी टीवी पे आ रहा है, k g f चैप्टर वन को उतारने वाली हैं, जिसमें जिज्ञासा और आपके सिद्धार्थ अरोड़ा नजर आने वाले हैं। सपोर्टिंग कास्ट में उनकी सेम वही कास्ट होगी, बस नाम और जो है रोल बदल जाएगा। अब बात आती है अब Dheeraj Dhooper की। Dheeraj Dhooper जो है भैया काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में छाए हुए हैं। अभी गोवा घूमने गए थे अपनी फैमिली के साथ। भाई लोग इंजॉय करने जाते हैं और सोचो वहाँ पे एकदम ट्रोल हो जाए तो यार घूमने का मज़ा नहीं ख़राब हो जाएगा, दिमाग में टेंशन सी हो जाएगी। वैसे उनकी वाइफ जो है ट्रोल हो गई है गिन्नी, अगर आप सोशल मीडिया में एक्टिव रहते हैं। और Dheeraj Dhooper जो है खतरों के खिलाड़ी में रोहित शेट्टी के साथ नजर आने वाले हैं। आपको लगता है यार वो ऐसा पंगे पुंगे ले लेंगे, करंट मगरमच्छ के मुंह में और केचुओ कूचुओ को अपने मुंह पे चलवा लेंगे? आपको लगता है? मुझे तो नहीं लगता, लेकिन गूगल पे ये टॉप फाइव में न्यूज़ सर्च हो रही है कि Dheeraj Dhooper जो है खतरों के खिलाड़ी में आने वाले हैं। भैया वो जो उन्होंने टसन जैसा लुक बनाया था जो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा था उनका काफ़ी ज़्यादा, जो उन्होंने फ़ौरन में फ़ोटो खिंचवाई थी, ये खतरों के खिलाड़ी के लिए खिंचवाई थी क्या? अरे यार फिर तो बेकार किया उन्होंने यार। खतरों के खिलाड़ी में मुझे नहीं लगता वो मुकाबला कर पाएंगे। वो वो है हैंडसम मुंडे, चॉकलेटी बॉय, वो कहाँ है यार दबंग टाइप के हीरो। तो चलिए अगर आते हैं तो देखते हैं। तो इनमें से आपकी फेवरेट न्यूज़ कौन सी है कमेंट करके जरूर बताना। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।